लग रहा है ना दिखने में कितना कलरफुल और डिलीशियस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की रेसिपी को बनाना, जिसका नाम है Beetroot Paneer Paratha. इसके लिए एक बीटरूट लेंगे, स्टीमर में करेंगे उसको स्टीम, छोटे छोटे पीसेस में उसको कट कर लेंगे। अब इन छोटे छोटे पीसेस को हम डालेंगे मिक्सर ग्राइंडर में और इसकी एक प्यूरी तैयार कर लेंगे। अब लगा लेंगे अपने पराठे का आटा। उसके लिए एक मिक्सिंग बोल में लेंगे दो कप गेहूं का आटा, बीटरूट प्यूरे, सॉल्ट, अजवाइन, ऑयल। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे। अब इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के, जैसे हम रोटी का डो तैयार करते हैं उसी तरीके से। अब इस डो को करेंगे पंद्रह मिनट रेस्ट पे। तब तक हम तैयार कर लेते हैं अपनी पनीर की स्टफिंग को। इसके लिए एक बोल में लेंगे एक कप पनीर, कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च, चिली फ्लेक्स, अच्छे से कर लेंगे इसको मिक्स। अब हम ले लेंगे छोटे से बॉल साइज़ का डो। अब इसमें लगाएंगे थोड़ा सा सूखा आटा और इसको गोल गोल रोटी के शेप का हम बेल लेंगे। अब इसमें लगा लेंगे एक चम्मच ऑयल। अब इसके सेंटर में अपनी स्टफिंग को अच्छे से फिल कर लेंगे। अब इसको चारों तरफ से फोल्ड करेंगे और इसको देंगे एक स्क्वायर शेप। वैसे तो आप किसी भी शेप का इसको बना सकते हैं, गोल या स्क्वायर, लेकिन ये जो स्क्वायर शेप होती है ये बिगनर्स के लिए काफ़ी ईजी होती है इसको बनाना। बिगनर्स इसको आसानी से बना सकते हैं। अब हम इसमें लगाएंगे थोड़ा सा सूखा आटा और इसको बहुत ही हल्के हल्के हाथों से बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा इसको दबा के नहीं बेलना है, अदरवाइज़ हमारी जो स्टफिंग है वो इससे बाहर आ जाएगी। बहुत ही हल्के हल्के हाथों से हमने इसको गोल गोल घुमा के चारों तरफ से बेल लिया है। अब लेंगे एक गरम तवा और इस पर अपने पराठे को प्लेस कर देंगे। अब इस पर लगा लेंगे ऑयल। हल्की हल्की जब इस पर ब्राउन पैचेस आएंगे तब हम इस पर अपना ऑयल लगाएंगे। अब इसको दूसरी साइड पलट देंगे। अब इस पे भी हल्का सा ऑयल लगा लेंगे। अब इसको अच्छे से सेक सेक के दोनों साइड से हम बना लेंगे। तैयार है हमारा बहुत ही डिलीशियस, यमी और हेल्दी Beetroot Paneer Paratha. मैंने इसको सर्व किया है चटनी और दही के साथ। आप इसे अपने किसी भी मनपसंद डिप के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको आज की ये हेल्दी रेसिपी कैसी लगी, just go down and write in the comment section. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और हेल्दी रेसिपी के साथ। Till then bye.